नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं वृषभ लग्न के बारहों भाव में शनि के प्रभाव को लेकर। कल हमारी बातचीत मेष लग्न के बारहों भाव में शनि के प्रभाव को लेकर के हुई थी। वृषभ लग्न में शनिदेव सर्वाधिक योग कारक हैं, क्योंकि ये भाग्य और कर्म के स्वामी होते हैं। सीधी सी बात है, भाग्य का स्वामी जिस भी भाव में जाकर के बैठेगा उस भाव के प्रभाव के साथ भाग्य को जोड़ देगा। फलस्वरूप उस भाव का श्रेष्ठ प्रभाव जातक को प्राप्त होगा। उसी तरह कर्म का स्वामी भी है तो उस भाव से संबंधित अगर कुछ कमियां भी होंगी तो जातक अपने कर्म से उस भाव के प्रभाव को बढ़ा लेगा। फलस्वरूप वृषभ लग्न में शनिदेव को सर्वाधिक योग कारक कहा गया है। वृषभ लग्न एक सर्वाधिक श्रेष्ठ लग्न इसे कह सकते हैं। वृषभ अर्थात सांड, इस लग्न के जातक अपने धुन के पक्के, अपने आप में मस्त रहने वाले, जब तक छेड़ो नहीं तब तक कुछ नहीं करते, छेड़ दो तो छोड़ते नहीं, इस प्रकार का स्वभाव होता है। कर्मठ होते हैं, बलिष्ठ होते हैं, धुन के पक्के होते हैं, निरंतर योजनाएं बनाने में लगे रहते हैं और उन योजनाओं को स्वरूप देने में भी इनका समय जाता रहता है। अपने जीवन काल में अपने कर्म से ही अपने भाग्य को बनाने वाले होते हैं वृषभ लग्न के लोग। क्या प्रभाव देंगे भाग्य भाव के स्वामी शनि वृषभ लग्न के बारहों भाव में, एक एक करके हम जानेंगे। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व एक प्रश्न ले लेता हूं। यह प्रश्न है अभी शर्मा जी का। इन्होंने पूछा है कि अगर मिथुन लग्न की कुंडली में मंगल की दृष्टि शनि पर हो और दोनों एक डिग्री पर हो तो हनुमान जी की आराधना से शनि कमजोर तो नहीं हो जाएंगे? अभी शर्मा जी, ये क्या प्रश्न पूछ लिया आपने। हनुमान जी की आराधना से शनि और मंगल दोनों बली हो जाएंगे। उधर शनि भाग्येश हैं तो भाग्य का श्रेष्ठ प्रभाव देने लगेंगे। बात आती है मंगल की, तो मिथुन लग्न में सर्वाधिक अकारक होते हैं क्योंकि ये षष्ठेश भी होते हैं। परंतु अगर हनुमान जी की आराधना, बात मूंगा की हो तो हो सकता है नुकसान पहुंचा दे, लेकिन बात हनुमान जी की आराधना की हो तो मंगल भी सर्वाधिक श्रेष्ठ लाभ देंगे। अतः बिना विचारे हनुमान जी की आराधना प्रारंभ कर दीजिए, उससे शनि और मंगल दोनों अपना श्रेष्ठ प्रभाव प्रदान करेंगे। शनिदेव के बारे में कल मैंने आप लोगों को बृहत रूप से बताया था। सौर मंडल में सबसे आखिरी स्थान प्राप्त है इन्हें। सूर्य से ये सबसे ज्यादा दूरी पर हैं। फलस्वरूप तेज प्रकाश, जो सूर्य का प्रकाश है वो इन तक सबसे कम पहुंच पाता है।
अतः जहां आत्मा की कमी हो, तेज, सूर्य कौन है? तो आत्मा है, जगत की आत्मा है सूर्य, और सूर्य की आत्मा यानी वो तेज जब किसी के पास कम पहुंच पाए तो वो मृतवत हो जाता है। शनि इसीलिए मृत चीजों के कारक हैं। दीर्घकालिक रोग अगर शरीर में हो तो उसके कारक हैं शनि। आलस्य के कारक हैं शनि, जड़ता के कारक हैं शनि, नौकर चाकरों के कारक हैं शनि। और इन्हें कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि इन्हें असित कहते हैं, शनिश्चर, मंद और पंगु भी कहते हैं, इन्हें छायात्मज भी कहते हैं, इन्हें रविज भी कहते हैं, सूर्यपुत्र भी कहते हैं। शनिदेव जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं उस भाव के प्रभाव से पृथकता ला देते हैं, लेकिन कहा जाता है कि जिस भाव में बैठते हैं उस भाव के प्रभाव में वृद्धि कर देते हैं। कारण है कि किसी भी एक राशि पर इनका जो संचरण है सबसे दीर्घ काल तक का है, ढाई वर्ष का समय ये देते हैं। सीधी सी बात है, जिस भी घर में आपको ज्यादा समय तक रहना हो आप उस घर को ठीक तो रखेंगे ही, उस घर के प्रभाव को तो बलि करेंगे ही, तभी तो आपको उसका रहने योग्य होगा। आप उस घर को श्रेष्ठ करके अपने लिए श्रेष्ठ बनाएंगे तो जातक को भी उसका लाभ प्राप्त हो जाता है। इन्हें पृथकता कराने वाला ग्रह कहा गया है, ये सर्वाधिक पापक ग्रह हैं और जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं उस भाव के प्रभाव से जातक को पृथक कर देते हैं। लेकिन सवाल उठता है कि क्या मित्र दृष्टि डाल करके भी, क्या खुद के घर पे भी दृष्टि डाल करके पृथकता ला देंगे? जवाब है नहीं, खुद के घर पर दृष्टि डाल करके पृथकता नहीं लाएंगे। एक और बात, शनि की दृष्टि कहीं से भी लग्न पर पड़ जाए, शनि कहीं से भी लग्न से संबंध बना ले, तो आपको मेरा यह सूत्र रट लेना है। होगा वही जो आप चाहते हैं, होगा वही जो आप चाहते हैं, लेकिन तब नहीं जब आप चाहते हैं, क्योंकि शनिदेव आपको पात्र बनाते हैं और जब उनको लगे कि आप योग्य हो गए हैं, पात्र हो गए हैं, तो आपकी चाही मन चाही वस्तु उसको बढ़ा चढ़ा करके ही आपको देते हैं, छोटा करके कभी नहीं देते। बस इतना ही ध्यान रखना होता है कि ये विलंब कराते हैं और कई बार विलंब से जातक घबरा जाता है। तो घबराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि जो आपको चाहिए वो शनिदेव सब कुछ देंगे। ये न्यायाधीश हैं, लेकिन संपूर्ण फैसला सुनने के बाद, संपूर्ण पक्ष सुनने के बाद अपना फैसला देते हैं। चलते हैं वृषभ लग्न पर। अगर आप वृषभ लग्न के हैं और भाग्य और कर्म के स्वामी आकर के लग्न में बैठ जाएं तो सबसे पहले तो ये बन जाएगा केंद्र त्रिकोण राजयोग। एक बात यहां पर बता दूं कि शनि दीर्घता के कारक हैं। हमारे मुंह में जो दांत है वो सर्वाधिक दीर्घ समय तक होता है, फलस्वरूप शनि इसके भी कारक हैं। दीर्घ कारक, दीर्घकालिक होता है दांत, अतः ये इसके कारक हैं। कुंडली में शनिदेव कमजोर हो तो दांतों से संबंधित समस्याएं हो जाती हैं। पैरों के ये कारक हैं क्योंकि ये नीचे पाए जाते हैं, तो अगर कुंडली में शनिदेव कमजोर हो तो जातक पैरों से संबंधित रोगों का रोगी हो जाएगा, हड्डियों में दर्द, घुटनों में दर्द इत्यादि की शिकायत उसे होने लगेगी। अब लग्न में आकर के बैठ जाएं तो मैंने जैसे कहा ये दीर्घता के कारक हैं। इनका प्रभाव जब जातक के व्यक्तित्व पर पड़ता है तो निसंदेह ये श्यामल रंग जातक के स्वरूप को बना देते हैं, श्यामल बना देते हैं। लेकिन चूंकि वृषभ लग्न की बात चल रही है तो इस लग्न का जातक शुक्र से प्रभावित है, तो सीधी सी बात है देखने में खूबसूरत होता है, और जब शनिदेव लग्न में आकर के बैठ जाएंगे तो थोड़ा सा श्यामलता भी जोड़ देंगे और साथ ही साथ लग्न में बैठकर जातक को भव्य आकृति प्रदान कर देंगे। जातक दीर्घ यानी लंबा चौड़ा हट्ठा कट्ठा, क्योंकि वृषभ लग्न है तो हट्ठा कट्ठा स्वरूप स्वरूप तो होता ही है, और लग्न में शनिदेव हो जाएं तो दीर्घ सब कर देते हैं, लंबे पैरों वाला, हाथ पांव लंबे लंबे इत्यादि बना देते हैं। अब लग्न में बैठकर निसंदेह आपके व्यक्तित्व को तो ये श्रेष्ठ करेंगे ही, भाग्येश होकर के लग्न में बैठे हैं तो आपके भाग्य की वृद्धि तो करेंगे ही, यूं समझ लीजिए कि भाग्य निरंतर आपके साथ होगा। जो कार्य आप करेंगे आप यूं समझ सकते हैं कि भाग्य का साथ आपको प्राप्त है, कदम बढ़ाइए काम बन जाएगा। शनिदेव के बारे में प्रारंभ में ही एक बात कह देता हूं कि अगर ये वक्री हो तो सर्वाधिक श्रेष्ठ फल देने वाले होते हैं। यहां बैठे शनि अपनी तीसरी मित्र दृष्टि तो नहीं कही जाएगी, डालेंगे कुंडली के पराक्रम भाव पर और फलस्वरूप आपके छोटे भाई बहनों से लाभ नहीं मिलेगा आपको, उनके साथ संबंध खराब हो जाएगा। और कहीं मंगल भी कुंडली में कमजोर हुए तो छोटे भाई बहनों को नुकसान करा देंगे, पृथक करा देंगे। बाल्यावस्था में ही ऐसी अवस्थाओं में छोटे भाई बहनों की मृत्यु तक भी ये करा देते हैं। वहीं सगे संबंधी, नाते, रिश्तेदार, पड़ोसी जो भी आपसे जुड़ा है, समझ लीजिए कि केवल आपको इस्तेमाल करने के लिए जुड़ेगा। आपके वक्त पर आपके सहयोग के जब की जब आपको आवश्यकता पड़ेगी कोई सहयोगी नहीं आएगा। यहां बैठे शनिदेव अपनी सातवीं दृष्टि, जो कि मित्र दृष्टि नहीं है, सप्तम भाव पर डालेंगे। फलस्वरूप आपके जीवन साथी का जो स्वभाव है वो थोड़ा चिड़चिड़ा होगा और दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति आ जाएगी और गलती से कहीं यहां पर मंगल बैठे हो तो दो विवाह के भी योग बन जाएंगे। और तो और इस पर और भी पापक ग्रह की कहीं से दृष्टि पड़ती हो, यानी राहु इत्यादि की, या राहु ही यहां पर बैठे हो, तो पहले तो विवाह विलंब से और फिर बाद में वैवाहिक जीवन में मतभेद और समस्या भी उत्पन्न कर देंगे, वैवाहिक जीवन टूटने की भी नौबत आ जाएगी। यहां बैठे शनिदेव अपने घर को अपनी दसवीं दृष्टि से देखेंगे, अतः जातक के कार्य क्षेत्र में सर्वाधिक श्रेष्ठ लाभ कराने वाले होंगे।
जातक को व्यापार से नौकरी में हर क्षेत्र में लाभ मिलता रहेगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना है, लग्न में बैठे हैं अतः आपके प्रत्येक कार्य थोड़ा विलंब से होंगे। वही कार्य जो आप दूसरे का कराने जा रहे थे वो कार्य आप दूसरे का दो दिन में करा देंगे, लेकिन ठीक वही काम अपने लिए जब आप करने जाएंगे तो बीस दिन का समय लगेगा। बस धैर्य रखिएगा, काम बनेगा ही बनेगा। आ जाइए कुंडली के द्वितीय भाव में, ये भी इनकी, ये भी इनका मित्र का घर और यहां भी आकर के बैठेंगे तो सर्वाधिक श्रेष्ठ कर्म और भाग्य का मालिक जाकर के धन भाव में बैठा, ये महाधनी योग बनाएगा और जातक के जीवन काल में धन की वृद्धि सदैव होती रहेगी। ऐसे जातक के पास पैतृक संपत्ति भी होगी और तो और वो खुद भी धनोपार्जन करेगा, क्योंकि शनि की तीसरी, हालांकि ये मित्र दृष्टि नहीं है, तो ध्यान रखिएगा, माता के साथ संबंधों को खराब करा देंगे और मां के स्वास्थ्य को कमजोर कर देंगे और समाज में कई ऐसी बातें होंगी, क्योंकि आपका जो स्वभाव होगा वो समाज में सबसे घुलने मिलने वाला नहीं होगा, अपने आप में मस्त रहना, इसीलिए समाज में कुछ लोग आपके सदैव विरोधी भी होते रहेंगे। यहां पर उनकी दृष्टि निसंदेह एक से अधिक घर और गाड़ी आपको प्रदान तो कर देगी, लेकिन इनके सुखों को आप भोग नहीं पाएंगे, या कहीं ना कहीं सुख भोगने में, यानी अपने द्वारा उपार्जित संपत्ति के सुखों को भोगने में भी समस्या बनी रहेगी। कई बार ऐसे जातकों के लिए ही कहा जाएगा कि संपत्ति लेते समय जरा सावधान रहें, अन्यथा संपत्ति विवादित भी आपको प्राप्त हो सकती है। यहां बैठे शनिदेव अपनी समदृष्टि, मित्र दृष्टि नहीं है, समदृष्टि अष्टम भाव पर डालेंगे, बढ़िया है, आयु की वृद्धि करने वाले होंगे, यानी कि आयु को ये बढ़ाएंगे। हालांकि कहीं से राहु शनि और राहु और मंगल इत्यादि का भी संबंध यहां से हो जाए तो चोट चपेट की घटनाएं भी होने लगती हैं। गौर करिएगा, समदृष्टि है और गुरु पेट के कारक हैं, अतः पेट से संबंधित दीर्घकालिक रोग भी, क्योंकि यहां पर बैठे हैं तो जातक सुस्वादु भोजन का शौकीन होगा और फलस्वरूप पेट का रोगी भी हो जाएगा। अतः अपने खान पान का बहुत ख्याल रखिए, इसकी आवश्यकता है आपको। वाणी जितनी मधुर रखेंगे, वैसे तो वृषभ लग्न वाले मैंने पहले ही बताया, छेड़ो नहीं तो कुछ नहीं करते, छेड़ो तो छोड़ते नहीं। यहां बैठे शनिदेव अपनी दसवीं दृष्टि लाभ भाव पर डालेंगे, सो धन भाव में बैठकर लाभ से संबंध बनाएंगे, ये महाधन योग होगा, क्योंकि भाग्य का मालिक जाकर के धन में बैठा है तो पैतृक संपत्ति तो प्राप्त ही होगी, अपने से जातक उपार्जित करेगा, भाग्य के संबंध के कारण जातक जीवन काल में धन लाभ भी सदैव करता रहेगा। अब बता दूं यहां पर एक बात और कि यह मित्र दृष्टि न होने के कारण कई बार आपको ऐसा प्रतीत होगा कि धन आते आते उसमें व्यवधान उत्पन्न हो रहा है, रुक रहा है, लेकिन फिर भी धन आगमन होता रहेगा। शनि वक्र होते हैं तब भी आप इनका श्रेष्ठ लाभ लेंगे। आ जाइए कुंडली के पराक्रम भाव में, यहां पर आकर के बैठेंगे, मित्र घर में नहीं है, चंद्रमा के साथ अगर तात्कालिक मित्रता हुई चंद्रमा के साथ अगर तात्कालिक मित्रता हुई तब तो फिर बहुत हद तक छोटे भाई बहनों का सहयोग न भी मिले कम से कम तो संबंध रहेगा और उनको आपसे लाभ मिलता रहेगा। लेकिन अगर चंद्रमा शनि के साथ तात्कालिक शत्रुता में हुए तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंध को ये कमजोर करा देंगे, छोटे भाई बहनों से कहीं कोई लाभ नहीं मिल पाएगा। यहां बैठे शनिदेव अपनी तीसरी मित्र दृष्टि संतान भाव पर डालेंगे। कई बार संतति होने में विलंब जरूर करा देते हैं, लेकिन इसके बावजूद संतति को सन्मार्ग तो दिलाते हैं, नुकसान नहीं करेंगे क्योंकि मित्र दृष्टि है। अतः इस बात से मत घबराइए कि संतति को नुकसान हो। हां, कहीं ऐसी अवस्था भी उत्पन्न हुई कि इस भाव पर और भी पापग्रह की दृष्टि हो गई तो हो सकता है संतति आपके साथ विरोध करने वाली हो, लेकिन केवल शनि की दृष्टि पड़ रही है तो कम से कम संतान से आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है, संतान से आपको फायदा है, संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा। एक बात यहां और बता देता हूं, ज्ञान भाव पर दृष्टि पड़ेगी तो पाश्चात्य विद्याओं के कारक हैं शनि, अंग्रेजी के कारक हैं शनि, और भी कई पुरातत्वीय विषयों के कारक हैं शनि। उन क्षेत्रों में भी आपकी जिज्ञासा और जागृति ये ला देंगे आपके अंदर और उस क्षेत्र में भी आपको पारंगत बना देंगे, क्योंकि यहां बैठकर अपने ही घर पर उच्च शिक्षा पर दृष्टि डाल रहे हैं। फलस्वरूप जातक उम्र के बढ़ते पड़ाव के बावजूद शिक्षा के क्षेत्र में लगा रहेगा, ज्ञान अर्जन के क्षेत्र में लगा रहेगा। अपने घर पर दृष्टि डालकर शनिदेव आपके भाग्य की वृद्धि करने वाले होंगे। यहां बैठे शनिदेव व्यय भाव पर नीच दृष्टि डालेंगे, अतः कई बार पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से, छोटे भाई बहनों से भी लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाती है और फलस्वरूप कोर्ट कचहरी की भी नौबत जीवन काल में बन जाती है। सावधान रहना चाहिए। यहां बैठे शनिदेव अगर यहां दृष्टि डाल रहे हैं तो आराधना हनुमान जी की करते रहिएगा, क्योंकि कई बार ये जीवन काल में, रोग में, कोर्ट कचहरी में आपके पैसे व्यर्थ में बर्बाद कराने लगते हैं। सो सावधान रहना होगा। चूंकि शनिदेव बारहवें भाव में कारक होते हैं, अतः इनका दिया हुआ नुकसान जब बारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे तो नुकसान भी कैसा होगा कि अगर आपके पैसे व्यर्थ गए जा भी रहे हैं तो भी अपने पराक्रम से फिर आप उसे लौटा लाएंगे या फिर से उपार्जित कर लेंगे। आ जाइए कुंडली के सुख भाव में। अगर आपकी जन्म कुंडली में सुख भाव में आकर के बैठे हैं शनिदेव तो ये क्या फल देंगे? पिता के घर में बैठे हैं, पिता के साथ तात्कालिक मित्रता में हो तो सम हो जाएंगे, मित्र नहीं होंगे, सम हो जाएंगे और सम होकर के फिर आपको लाभ पहुंचाएंगे, क्योंकि ये केंद्र त्रिकोण राजयोग बन जाएगा। यहां बैठे शनिदेव अपनी तीसरी दृष्टि, उच्च दृष्टि रोग रिपु ऋण पर, कर्म पर और लग्न पर डालेंगे। बहुत बढ़िया, जरा गौर करिए। भूमि भवन वाहन भाव में कल किसी ने पूछा था कि शास्त्री जी मैं तो डर गया, आपने कहा कि अकेले बैठे हैं, आ, मेरी कुंडली में हैं। मैंने कहा था अकेले हों, चतुर्थ भाव में शनि अकेले हों तब वृद्धावस्था को ये खराब कर देते हैं, तब वृद्धावस्था खराब होती है, लेकिन अकेले न हो तो ऐसी बात नहीं होगी। चतुर्थ भाव में बैठे हैं शनिदेव, घर में कई बार कलह की स्थिति ले आएंगे अगर तात्कालिक शत्रुता में हुए। तात्कालिक शत्रुता में नहीं है तो कम से कम घर में कलह की बात तो नहीं कहूंगा, हां तनाव का वातावरण जरूर रहेगा, लेकिन फिर से कहूंगा कि जातक को भूमि भवन वाहन का संपूर्ण सुख, और वो भी सब बहुवचन में। ऐसा जातक राजनीति में जाए, राजनीति से जुड़े, राजनीति से जुड़कर लाभ कमाए, उसे लाभ मिलता रहेगा। यहां भी बैठे हैं तो, यहां भी बैठे हैं तो आप राजनीति को अपना कार्य क्षेत्र बनाइए, वहां से आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। रोग, रिपु और ऋण भाव पर दृष्टि डालेंगे, फलस्वरूप उच्च दृष्टि है, निश्चिंत हो जाइए। अगर दीर्घकालिक रोग आया भी, क्योंकि शनि कई बार दीर्घकालिक रोग देते हैं, लेकिन चूंकि उच्च दृष्टि है सो रोग आया भी समन खुद करेंगे, शत्रु आए भी तो समन खुद करेंगे। और ऐसे जातकों के शत्रु भी कोई सामान्य नहीं होते, कई बार तो बड़े पद की स्त्रियां हो जाती हैं और उनसे जातक को खतरा होता है, लेकिन सावधान अगर जातक रहे तो कोई भी समस्या उसे नहीं होगी। यानी रोग, रिपु और ऋण तीनों से आपको डरने की आवश्यकता नहीं। कर्म भाव के लिए बता चुका हूं, कार्यक्षेत्र अपना राजनीति बनाइए, शनि से संबंधित व्यापार करिए, लाभ मिलता रहेगा। लग्न पर दृष्टि पड़ेगी तो कार्य थोड़ा विलंबित होगा, घबराने की जरूरत नहीं। सूत्र याद रख लीजिएगा, होगा वही जो आप चाहते हैं, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं, यानी शनिदेव को चाहने दीजिए, शनिदेव चाहेंगे हो जाएगा। आ जाइए कुंडली के पंचम भाव में, ज्ञान और संतान भाव में आकर क्या प्रभाव देंगे शनिदेव? तो सीधी सी बात है, पंचम के मालिक, माफ करिएगा नवम के मालिक आकर के पंचम भाव में मित्र राशि में बैठे हैं। यहां बैठकर सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे तो दाम्पत्य जीवन को विच्छेदात्मक स्थिति प्रदान कर देंगे। एक बात ध्यान रखना है कि यहां पर अगर मंगल हुए तो दाम्पत्य को, चूंकि मंगल हुए तो रुचक राजयोग, अपने घर की मंगल वृद्धि करेंगे, इसमें कोई संशय नहीं, इसमें कोई संशय नहीं कि मंगल अपने घर की वृद्धि करेंगे। लेकिन चूंकि इस लग्न में मंगल सर्वथा कारक नहीं और मंगल यहां पर बैठे हैं तो वो द्वादशेश भी हैं, तो कहीं ना कहीं इस भाव के प्रभाव की वृद्धि करेंगे और फलस्वरूप शनि की दृष्टि जो है दाम्पत्य जीवन को कमजोर कर देगी। और अगर कहीं कुंडली में शुक्र कमजोर हुआ तो दाम्पत्य जीवन पृथक हो जाएगा, अलग-अलग हो जाएगा, टूट जाएगा। यहां बैठे शनिदेव अपनी सातवीं दृष्टि लाभ भाव पर डालेंगे और अपनी दसवीं दृष्टि धन संचय पर, धन भाव पर डालेंगे। सो जातक को पैतृक संपत्ति तो देंगे ही, ज्ञान भाव में बैठकर ज्ञान की वृद्धि और जातक के द्वितीय भाव को देखेंगे, फलस्वरूप उच्च कोटि का वक्ता जातक बन जाएगा। पाश्चात्य के विषयों को, कई भाषाओं को बोलने वाले ऐसे ही लोग होते हैं जिन्हें कई भाषाएं आती हैं, कई भाषाओं पर इनका कमांड होगा, ये इसी के चलते होता है। तो यहां बैठे शनिदेव इस तरह की स्थिति उत्पन्न करेंगे। यहां बस ध्यान रख लेना है कि जो दृष्टि डाल रहे हैं, कहीं स्थिति थोड़ी और खराब हुई, यानी और भी किसी पापग्रह की दृष्टि, जैसे विच्छेदात्मक राहु की दृष्टि हुई, राहु वहां पर बैठे हुए हों, तो उस अवस्था में चाहे वो व्यापार हो चाहे वो दाम्पत्य जीवन, दोनों में ही तनाव और समस्या उत्पन्न हो जाएगी।
शनिदेव की दृष्टि लाभ भाव पर पड़ेगी तो जातक अपने ज्ञान, अपनी बुद्धिमत्ता से लाभ जीवन काल में कमाता रहेगा। और जैसा कि मैंने कहा, भाग, देखा जाए तो भाग्य का मालिक पंचम में बैठकर धन भाव को देखेगा, फलस्वरूप धन संचय भी जीवन काल में खूब होता है। जातक की संततियां होती हैं, खूब होती हैं, एक से अधिक यानी बहुवचन में संततियों को भी ये जन्म दिलवा देते हैं। लेकिन कई बार अगर ये यहां पर किसी और भी विच्छेदात्मक ग्रह की दृष्टि हो गई, जैसे शनिदेव बैठे हैं, सूर्य की दृष्टि पड़ जाए या राहु की दृष्टि पड़ जाए, तो संतान से विच्छेद कराने वाले बन जाएंगे, संतति के साथ मतभेद कराने वाले बन जाएंगे, संतति आपके सम्मान को धूमिल करने वाली होगी, ऐसी स्थिति भी उत्पन्न हो जाएगी। आ जाइए कुंडली के षष्ठम भाव में, यहां पर आकर के बैठे हैं शनिदेव तो क्या करेंगे? यहां तो कहना ही नहीं, यहां पर बैठ जाएं तो समझ लीजिए कि आपको शत्रुहंता इन्होंने बना दिया। वो भी उच्च राशि में बैठे हैं, तो उच्च राशि में बैठे हैं तो गाहे बगाहे आप ढूंढ ढूंढ करके शत्रु बनाते रहेंगे। लेकिन चूंकि आप वृषभ लग्न के हैं, अतः आपका स्वभाव लड़ने वाला तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी अगर कोई आपसे शत्रुता कर ले तो उसे तो हारना ही है, चाहे वो कोई हो। ऋण कोई नुकसान नहीं करने वाला, रिपु भूल जाइए, रोग कई बार हो सकता है, अतः जरा ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहां पर बैठने पर चूंकि अपनी दृष्टि अष्टम भाव पर डालते हैं तो आयु तो लंबी कर देते हैं, व्यय भाव पर दृष्टि और पराक्रम पर दृष्टि। तो अब यहां से गौर करिए, षष्ठम भाव में बैठकर अष्टम पर जो दृष्टि डालेंगे तो आयु की वृद्धि हुई, नीच दृष्टि डालेंगे कहां पर? व्यय भाव पर, तो पैसे खर्च कराएंगे तो दवाओं में, समस्याओं में, कोर्ट कचहरी में, और पराक्रम चंद्रमा की राशि, वहां भी शत्रु दृष्टि, तो जातक बेजा पराक्रम करने लगता है गलत क्षेत्र में बेवजह लड़ाई करके। तो सीधी सी बात है, जब आप लड़ेंगे तो परेशान तो होना ही पड़ेगा, अतः शत्रुता मत करिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। शुक्र की राशि में बैठे हैं सो यहां ये भोग करते हैं, और भोग की राशि में बैठे होने के कारण जातक को भोग से जरा सावधान रहना चाहिए। भोग करे लेकिन सावधान होकर के, अन्यथा व्यर्थ के पैसे जाएंगे और आप फंस भी जाएंगे, तो इसका जरूर ख्याल रखें। तीसरी दृष्टि आयु की वृद्धि करने वाली होगी, लेकिन मित्र दृष्टि नहीं है, सो बहुत सावधान रहना होगा कि कई बार ये दीर्घकालिक रोग पेट से संबंधित दे देते हैं, परेशानियां उससे होने लगती हैं। शनिदेव उच्च राशि में है, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, वैसे तो डरने की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन अगर जातक ने अपने भोगों पर ध्यान नहीं किया, अपने शरीर का ध्यान नहीं रखा, तो फिर जातक को दीर्घकालिक रोग यानी घुटने में दर्द, हड्डियों में दर्द इत्यादि की शिकायत होने लगेगी। शनिदेव वक्री भी हो जाते हैं तब भी आप इनका श्रेष्ठ लाभ ही लेंगे, इसमें कहीं कोई संशय नहीं।
आ जाइए कुंडली के सप्तम स्थान में, मित्र राशि में आकर के नहीं बैठे हैं, लेकिन ये केंद्र त्रिकोण राजयोग है, भाग्य का मालिक आकर के सप्तम में बैठा है तो पत्नी के आने के बाद भाग्य बढ़ेगा। शनिदेव यहां पर अगर देखा जाए तो भाग्येश हैं, तो जातक का 36वें वर्ष के बाद भाग्योदय कराने वाले होते हैं। वहीं आपको बता दूं कि आकर के सप्तम भाव में बैठे हैं, मैंने जैसा कहा कि जीवन साथी का स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ा और जिद्दी होगा, गुस्सैल होगा, लेकिन आप सामंजस्य बिठाइए, और वैसे भी आप सामंजस्य बिठा लेंगे क्योंकि आप मस्त मौला हैं, आप अपने आप में मस्त रहते हैं और इसीलिए आपका वैवाहिक जीवन निरंतर चला जा रहा है और आबाद गति से चला जा रहा है। यहां बैठे शनिदेव भाग्य भाव पर अपने ही घर पर दृष्टि डालेंगे, सो भाग्य की वृद्धि करने वाले होंगे। लग्न पर और भूमि भवन पर, सो भूमि भवन वाहन का संपूर्ण सुख प्राप्त होगा, घर में कलह का वातावरण बना रहेगा और लग्न पर जो दृष्टि होगी तो कार्य थोड़े विलंबित होंगे। लग्न यानी आपके व्यक्तित्व को देखकर कई बार मैंने जैसा कहा कि व्यक्तित्व में श्यामलता ला देंगे, लेकिन फिर भी इसके बावजूद कार्य थोड़े जरूर आपके विलंबित हों, कोई नुकसान नहीं, क्योंकि अपनी तीसरी दृष्टि भाग्य भाव पर डालेंगे तो भाग्य से संबंधित लाभ तो आपको प्राप्त होगा ही होगा। और शनिदेव अगर बकरी है आपकी कुंडली में तो निश्चिंत हो जाइए, आनंद लीजिए, कोई कष्ट नहीं होने वाला है। आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में, अगर यहां पर आकर के बैठे हैं शनिदेव तब क्या करेंगे? तो सीधी सी बात है, अष्टम स्थान में बैठकर ये आयु की वृद्धि करा देते हैं, लेकिन कई बार ये जीविकोपार्जन में संघर्ष कराते हैं, लेकिन अपने ही घर को क्या देखकर जीविकोपार्जन में संघर्ष कराएंगे? तो जवाब है ना, अपने घर को देखकर जीविकोपार्जन में संघर्ष तो नहीं कराएंगे, लेकिन फिर भी इनसे संबंधित कार्य करिए, ज्यादा लाभ मिलेगा, आयु वृद्धि रहेगी, धन संचय इत्यादि होता रहेगा। संतान पर जो दृष्टि डालेंगे तो संतति इत्यादि का सुख भी संपूर्ण रूप से दिलवाएंगे, इसमें कोई कमी नहीं। लेकिन भाग्य भाव का मालिक आकर के कुंडली के अष्टम में बैठा है, सो मेरी राय याद रखिएगा, संघर्ष में ही आपका भाग्य है। जितना अधिक संघर्ष उतना बुलंद आपका भाग्य। तो संघर्ष को चुन लीजिए, संघर्ष का साथ लीजिए और आगे बढ़ जाइए। यहां भी बैठे हैं तो रिस्क लीजिए, यहां बैठे हैं तो संघर्ष कीजिए, तभी आपका भाग्य संपूर्ण साथ देगा। वक्री हैं, रिजल्ट बढ़िया। मैंने जैसा कहा कि यहां देखकर थोड़ा सा अब इनका जो स्वभाव है, मूल शनिदेव का स्वभाव क्या है, विलंबित देना, हर चीज को दीर्घ देते हैं, देर से देते हैं, मंद है तो कर्म भाव पर भी जो दृष्टि डालेंगे, आप चाहें कि तुरंत हो जाए, एक ही दिन के 10 दिन के काम को आप एक दिन में, जो कि आप कर सकते हैं, आपका स्वभाव है, मेहनती हैं आप, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। शनिदेव विलंबित देंगे सो विलंब से ही मिल पाएगा, धैर्य रखिए। धन संचय तो कराएंगे ही, और जैसा कि मैंने कहा संतान इत्यादि को देख करके, ज्ञान भाव को देख करके आपको आध्यात्मिक बना देंगे, आध्यात्म से जोड़ देंगे, पुरातत्व विशेषज्ञ, जमीन इत्यादि से जोड़ करके काम करने वाला व्यक्ति आपको बना देंगे। राजनीति भी आप करें, आपको कोई नुकसान नहीं। आ जाइए कुंडली के भाग्य भाव में, भाग्यपति भाग्य भाव में बैठ जाए तो कहना ही क्या, जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम। भाग्य का संपूर्ण सुख जीवन काल में प्राप्त होता रहेगा। भाग्य आपके साथ साथ चलने वाला है, वरन आपसे आगे आगे दौड़ने वाला है। भाग्य का संपूर्ण सुख जीवन काल में प्राप्त होता रहेगा। शनिदेव की दृष्टि लाभ भाव पर पड़ेगी। सीधी सी बात है, भाग्य भाव में बली होकर के देखेंगे लाभ भाव को, अतः लाभ में थोड़ा देर भी हो, क्योंकि उनकी दृष्टि विच्छेदात्मक है, देर भी हो लेकिन लाभ आता रहेगा। पराक्रम पर दृष्टि कह चुका हूं कि नाते रिश्तेदार छोटे भाई बहन से आप ही से लाभ ले जाएंगे, आपको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं मिलेगा। आप मुझसे ये नहीं कह सकते कि मैंने जिनका हित किया वो मेरा हित कर रहे हैं। आप मुझसे यही कहेंगे मैंने जिनका हित किया वक्त आने पर उन्होंने मुंह मोड़ लिया, और यही होगा आपके साथ, कोई बात नहीं। यहां बैठे शनिदेव उच्च दृष्टि डालेंगे कहां पर, तो रोग रिपु ऋण से संबंध उनका होगा। निश्चिंत हो जाइए कि रोग रिपु और ऋण तो आपके बाएं हाथ का खेल होगा, आपका कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। शनिदेव वक्री भी होते हैं, संपूर्ण श्रेष्ठ लाभ आपको प्राप्त होगा। आ जाइए कुंडली के कर्म भाव में, यहां पर आकर के बैठे हो तो क्या होगा। यहां भी बैठे थे तो केंद्र त्रिकोण राजयोग था, अब यहां पर आकर के बैठ जाएं तो यह हो जाएगा सस नामक महापुरुष योग। यहां बैठे शनिदेव बारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे तो कई बार आपसे उल्टे पुल्टे ढंग के भी काम करा देते हैं, फलस्वरूप कोर्ट कचहरी का चक्कर लग जाएगा, पैसे कुछ मामलों में व्यर्थ खर्च होंगे, कोई बात नहीं, लेकिन निर्णय सोच समझ करके लीजिए। दृष्टि पड़ेगी कहां पर, तो कुंडली के चतुर्थ भाव पर, तो घर में कलह का वातावरण हो, माता पिता के साथ संबंधों को कमजोर, विशेष रूप से मां के स्वास्थ्य को कमजोर, मां के हड्डियों में दर्द की शिकायत और मां के साथ मतभेद की स्थिति ला देंगे। भूमि भवन वाहन का संपूर्ण सुख जीवन में देंगे, बहुवचन में देंगे, क्योंकि शनिदेव हैं क्षेत्र के कारक और क्षेत्र का कारक क्षेत्र के भाव पर दृष्टि डाल दे तो जातक को क्षेत्र का संपूर्ण सुख प्राप्त होता है, बहुवचन में प्राप्त होता है। लेकिन ये पृथक, पृथकात्मक दृष्टि इनकी होती है, फलस्वरूप कई बार घर होने के बावजूद आपको घर से दूर रहना पड़ सकता है। सप्तम भाव पर दृष्टि, विवाह विलंबित और कई बार वैवाहिक जीवन में मतभेद की स्थिति आ जाती है। यहां एक बात याद रखिएगा कि शनिदेव सप्तम भाव में होते हैं या सप्तम से दृष्टि संबंध रखते हैं तो जातक का जो विवाह है वो कई बार अपने से बड़े उम्र के लड़की या लड़के से होता है, या ये स्थिति बनती है। अब जरूरी नहीं कि ऐसा ही हो, लेकिन कई बार उम्र दराज या बराबरी के उम्र से होता है, विशेष रूप से बड़े उम्र के लोगों से, क्योंकि ये दीर्घ हैं, हर चीज दीर्घ देते हैं, देर वाला ही देते हैं। वक्री हो जाते हैं तो भी आप इनके संपूर्ण रिजल्ट को ले सकेंगे, कहीं कोई संशय नहीं। आ जाइए कुंडली के लाभ भाव में, और भाग्य का मालिक जाकर के लाभ में बैठा है तो यह भी महाधनी योग है। शनिदेव लाभ भाव में ये न केन प्रकारेण लाभ कराते हैं। यहां बैठे हैं तो राजनीति कर लीजिए, ऐसे व्यक्ति वैसे भी राजनीति में कहीं ज्यादा चमकते हैं, और यहां बैठे हैं तो लाभ के रास्ते बनाते ही रहेंगे जीवन काल में। ये न केन प्रकारेण लाभ होगा, पैसे खूब कमाइए, कह सकता हूं नोट छाप सकता है ऐसा व्यक्ति। और दृष्टि जो पड़ेगी लग्न पर, कार्य थोड़े विलंबित होंगे, लेकिन घबराइएगा मत, होगा वही जो आप चाहते हैं, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं। यहां बैठे शनिदेव दृष्टि डालेंगे ज्ञान और संतान पर, उसमें भी अपना काम कराएं, कराएंगे। पृथकता तब लाएंगे जब और भी कोई पृथक कार्यग्रह जैसे सूर्य और राहु का संबंध यहां से हो जाए तो संतति से पृथक दूर करा देंगे या संतति से मनमुटाव मतभेद कराने वाले होंगे। आम परिस्थितियों में नहीं होगा ऐसा। शनिदेव की जो दृष्टि संतान भाव पर पड़ती है तो विलंबित कई बार संतति होती है, लेकिन संतति होती अवश्य है, क्योंकि मित्र दृष्टि डालेंगे तो ऐसा नहीं कि संतति नहीं होगी। अब दृष्टि इनकी जो यहां से पड़ेगी अष्टम भाव पर, तो इस अवस्था में आपको बता दूं कि अष्टम पर इनकी दृष्टि पड़ करके आपके आयु की वृद्धि कराने वाले होंगे, लेकिन जरा सावधान रहिएगा, अगर अष्टम भाव पर पापग्रह की दृष्टि या पहले से ही पापग्रह जैसे मंगल और राहु का संबंध यहां से हो तो चोट चपेट की घटनाएं, दुर्घटनाएं हो सकती हैं, इसकी संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अब आ जाते हैं कुंडली के बारहवें भाव में। यहां पर नीच राशि में हो जाएंगे शनिदेव, लेकिन चूंकि कुंडली के बारहवें भाव में नीच राशि में हुए हैं, अतः नीचत्व तो इनका भंग हो जाएगा। एक सूत्र याद रख लेना है कि भाग्य का मालिक जाकर के बारहवें भाव में बैठा है, अतः कोई कार्य बीच में मत छोड़िएगा। जो कार्य शुरू किया है अंत तक ले जाइए, बीच में छोड़ा नुकसान में जाएंगे, भाग्य गंवाएंगे, इसका ख्याल रखना है आपको। दूसरा, भाग्यपति जाकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, व्यय तो कराएंगे, तो कहां व्यय करें? अपने कार्यों में करें और धर्म में करें। चूंकि नीच राशि में बैठ करके नीचत्व भंग कर रहे हैं, धर्म से जुड़े रहेंगे, धर्म से जुड़कर के धर्म पर खर्च करेंगे तो आपके भाग्य की निरंतर वृद्धि होती रहेगी। यहां बैठे शनिदेव वक्री हो जाते हैं, बहुत श्रेष्ठ लाभ देंगे, लेकिन उनकी तीसरी दृष्टि पड़ेगी यहां पर पैतृक संपत्ति पर, कुटुंब पर। कई बार पैतृक संपत्ति में लड़ाई झगड़ा आ जाता है, कुटुंब से विच्छेद करा देते हैं, कुटुंब में मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, मतभेद होने लगता है, लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाती है। लेकिन मैं फिर से कहूंगा, बारहवें भाव में कारक हैं और इनकी दृष्टि रोग रिपुर्ण पर है, अतः शत्रु आपका अगर कोई बना तो कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, शत्रु बाल बांका भी नहीं कर पाएगा। यहां बैठे शनिदेव भाग्य भाव पर अपने ही घर पर दृष्टि डालेंगे, अतः भाग्य की वृद्धि करने वाले होंगे, भाग्य का संपूर्ण लाभ आपको दिलाने वाले होंगे। प्रिय दर्शकों, ये था वृषभ लग्न के बारहों भाव में शनिदेव का प्रभाव। शनिदेव ये मंद हैं और जैसा कि आप जानते हैं, मैंने बताया है, कई बार बता रखा हूं, ये पृथकता कराने वाले ग्रह हैं। लेकिन याद रखना है कि अपने घर पर मित्र दृष्टि पर, मित्र भाव पर दृष्टि डालकर पृथक नहीं करेंगे, लेकिन ज्योतिष का एक सामान्य सूत्र हर जगह लागू नहीं होता, इसके लिए कई सारे सूत्रों को भी देख लेना चाहिए। हो सकता है उस भाव पर पहले से ही पृथकताजन्य ग्रहों की दृष्टि हो, तो फिर शनिदेव उसको रोकेंगे नहीं, क्योंकि इनका अपना खुद भी वही स्वभाव है, तो ये भी उसी तरह के प्रभाव देने लग जाएंगे। लेकिन अगर ये केवल अकेली दृष्टि डाल रहे हैं, अगर अकेले बैठे हैं तो नुकसान नहीं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, भाव की वृद्धि करते हैं। अब मान लीजिए कि यहां बैठेंगे तो क्या वृद्धि करेंगे, तो यहां बैठेंगे तो आपके व्यय की वृद्धि करेंगे। धन आया नहीं कि जाने के रास्ते लेकर के आएगा। यहां बैठेंगे तो लाभ की वृद्धि, कर्म की वृद्धि, भाग्य की वृद्धि, आयु की वृद्धि, व्यापार और दाम्पत्य जीवन में सुखों की वृद्धि, इनकी तरफ से तो केवल वृद्धि ही है। यहां बैठेंगे तो शत्रुओं की वृद्धि, लेकिन शत्रु आपका बाल बांका भी नहीं कर पाएगा। संतान और ज्ञान की वृद्धि, सुखों की वृद्धि, पराक्रम की वृद्धि, धन और आपके व्यक्तित्व की वृद्धि, ये वृद्धि करेंगे। इनकी दृष्टि विच्छेदात्मक है, लेकिन वो भी इनके शत्रुओं की, शत्रुओं के भाव पर हो तब वक्र हो जाते हैं। कुंडली के किसी भी भाव में जाकर बहुत बढ़िया रिजल्ट करते हैं। सो वक्र होने से डरने की कोई आवश्यकता नहीं। अब बारी आ जाती है रत्नों की। शनिदेव का रत्न नीलम है, इनका उपरत्न नीली अथवा जमुनिया, आप जिसमें भी सक्षम हो वो रत्न धारण कर सकते हैं। वृषभ लग्न के रत्न लोग शनिदेव के रत्न को बिल्कुल धारण कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कुछ चीजों को समझ लेना है, जैसे यहां बैठकर वैसे तो इनका नीचत्व भंग है, लेकिन मान लीजिए कि आप व्ययाधिक्य से परेशान हैं, शत्रुता से परेशान हैं, रोग से परेशान हैं, तो इनका रत्न धारण न करिए। बाकी के भावों में आप रत्न धारण कर सकते हैं, लेकिन जैसे यहां बैठे हैं तो आपको देख लेना है, तात्कालिक मित्रता सूर्य से हो, बड़े प्रेम से आप इनका रत्न धारण करिए, कहीं नुकसान नहीं। यहां भी हैं, आप इनका रत्न धारण कर सकते हैं, नुकसान नहीं। शनिदेव को ठीक करना है, हनुमान जी की आराधना करिए। शनिदेव को ठीक करना है, पीपल के वृक्ष में जाकर के दीपक जलाइए, जल चढ़ाइए शनिवार के दिन, और हनुमान चालीसा का पाठ, दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ, हनुमान जी की जितनी आराधना करेंगे उतना फायदा। अपने से नीचे जो कर्मचारी वर्ग है, सरकारी नौकरी में है, तो नीचे के जो लोग हैं उन्हें ठीक करिए, उनका, उनके, उनका सम्मान करिए, शनिदेव ठीक हो जाएंगे। परेशान है जीवन काल में शनिदेव के कारण, तो सिर्फ एक रास्ता, अपने से नीचे के लोगों का सम्मान शुरू कर दीजिए, शनिदेव बहुत बढ़िया प्रभाव देने लगते हैं, कभी नुकसान नहीं करेंगे। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने जाना वृषभ लग्न के बारहों भाव में शनिदेव के प्रभाव को। कल जानेंगे मिथुन लग्न के बारहों भाव में शनि के प्रभाव को। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, कल पुनः हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।